Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की निःशुल्क सीरीज चलाई जा रही है जिसमें आपको पूरा कम्पलीट कोर्स कराया जाएगा। तो दोस्तों हमारा टॉपिक चल रहा था उत्तराखंड का इतिहास। उत्तराखंड के इतिहास में हम लोग पढ़ रहे थे गढ़वाल का परमार वंश। परमार कहें पंवार कहें, बात एक ही है। तो दोस्तों इससे पहले हमने पढ़ा था जयकर शाह के बारे में। जैसे ही सत्रह सौ छियासी ईस्वी में जयकर शाह की मृत्यु होती है, उनकी मृत्यु के बाद प्रद्युम्न शाह जो कि उनके भाई होते हैं वह गढ़वाल की गद्दी पर बैठते हैं। और जिस समय जयकर शाह की मृत्यु, जयकर शाह की मृत्यु कहाँ हुई थी? देवप्रयाग पर रघुनाथ मंदिर पर। जैसे ही इनकी मृत्यु होती है, इनकी मृत्यु के समय जो इनके भाई होते हैं प्रद्युम्न शाह, वो कुमाऊं की गद्दी पर शासन कर रहे होते हैं। अभी मैं आपको समझाऊंगा ये सब चीज़ें। कुमाऊं की गद्दी पर शासन कर रहे होते हैं। जैसे ही जयकर शाह की मृत्यु होती है, कुमाऊं से भागकर सीधे गढ़वाल आते हैं और सत्रह सौ छियासी ईस्वी में राज सिंहासन पर बैठते हैं। और इनका जो शासनकाल रहता है गढ़वाल में सत्रह सौ छियासी ईस्वी से लेकर अठारह सौ चार ईस्वी तक इनका शासनकाल रहेगा। डेट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको याद रखनी है। अगर हम लोग बात करें प्रद्युम्न शाह परमार वंश के किस क्रम के राजा हुए, तो चौवनवें नंबर के यह राजा होंगे। इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम की दृष्टि से। इनके पिता का क्या नाम हो जाएगा? इनके पिता का नाम हो जाएगा ललित शाह। ललित शाह के चार पुत्र थे, तीन इनकी रानियां थी, तीन रानियों से इनके चार पुत्र हुए थे। उन्हीं पुत्रों में से एक थे प्रद्युम्न शाह। और प्रद्युम्न शाह किसके भाई थे? जयकर शाह के यह भाई थे। तो कुमाऊं व गढ़वाल दोनों जगह राजा बनने वाला परमार वंश का एकमात्र शासक कौन रहेगा? वो रहेगा प्रद्युम्न शाह। देखिए जब मैं आपको ललित शाह पढ़ा रहा था तब मैंने आपको पढ़ा था जब ललित शाह ने कुमाऊं पर आक्रमण किया था सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में, तब बगवाली पोखर नाम का युद्ध होता है जो कि मोहन सिंह रौतेला और ललित शाह के मध्य में लड़ा गया था। तो उस युद्ध में ललित शाह ने मोहन सिंह रौतेला को हरा दिया था और उन्होंने कुमाऊं पर अपना अधिकार कर लिया था। और कुमाऊं पर अधिकार करने के बाद ललित शाह ने क्या किया, प्रद्युम्न शाह को कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया था। कब बैठाला? सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में प्रद्युम्न शाह को कुमाऊं की गद्दी पर बैठाया। तो कुमाऊं पर इनका शासनकाल कब से कब तक रहा था? सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी से सत्रह सौ छियासी ईस्वी तक इनका शासनकाल कुमाऊं पर रहा था। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए एक बात यहाँ से और जानेंगे कि प्रद्युम्न प्रद्युम्न शाह का कुमाऊं पर शासनकाल कब तक रहेगा? सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी से सत्रह सौ छियासी ईस्वी तक। देखिए दो डेटें हैं, ये आपको याद रखनी है, यहाँ से आपको थोड़ा सा उलझाया जा सकता है एग्जाम में। तो ये अलग अलग डेट हैं कुमाऊं पर शासन करने की और गढ़वाल पर शासन करने की। तो ये तो आप समझ गए होंगे कि देखिए इससे पहले भी मैं आपको ललित शाह पढ़ा रहा था, जयकर शाह पढ़ा था, तो मैं आपको वहाँ से प्रद्युम्न शाह के बारे में बराबर जानकारी देता हुआ आ रहा हूँ, क्योंकि प्रद्युम्न शाह का रोल थोड़ा सा पहले शुरू हो जाता है। ललित शाह के समय से ही प्रद्युम्न शाह का रोल शुरू हो गया है। तो तीन वीडियो में प्रद्युम्न शाह का रोल रहेगा, ललित शाह, जयकर शाह और देखिए प्रद्युम्न शाह तो आज हम पढ़ ही रहे हैं। अगर आप प्रद्युम्न शाह को और अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो ललित शाह वाली वीडियो देखिए अच्छे से, और इससे पीछे की दो वीडियो आप देख लीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। तो देखिए प्रद्युम्न शाह गढ़वाल का शासक बना सत्रह सौ छियासी ईस्वी में और कुमाऊं का शासक बनता है सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में। अब देखिए यहाँ से एक महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, सैंतीसवां राजा जब अजयपाल बनता है, कौन सा सैंतीसवां राजा जब अजयपाल बनता है, इसने परमार शासकों की राजधानी को कहाँ स्थानांतरित किया था? श्रीनगर में इसने परमार शासकों की राजधानी को स्थानांतरित किया था। तो सैंतीसवें राजा अजयपाल से लेकर प्रद्युम्न शाह जो कि चौवनवा राजा हुआ है, यहाँ तक परमार शासकों की राजधानी अभी तक कहाँ है? श्रीनगर में ही है। लेकिन इसके बाद जो अगले राजा आएंगे सुदर्शन शाह, वो अपनी राजधानी को टिहरी में स्थानांतरित करेंगे। करना तो नहीं चाहते थे लेकिन मजबूरवश उनको वो राजधानी स्थानांतरित करनी पड़ी। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है दोस्तों, श्रीनगर पर शासन करने वाला अंतिम, या फिर ऐसे कह सकते हैं राजधानी श्रीनगर पर शासन करने वाला अंतिम परमार शासक कौन था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह, क्योंकि इसके बाद राजधानी का परिवर्तन हो जाएगा और राजधानी चली जाएगी टिहरी में। तो इसके बाद जो अगला जो परमार शासक आएगा सुदर्शन शाह, उसके बारे में भी हम लोग बहुत विस्तार से हम लोग चर्चा करेंगे। तो कुमाऊं व क्वेश्चन बनता है दोस्तों, कुमाऊं व गढ़वाल दोनों जगह पर राजा बनने वाला प्रथम या अंतिम या फिर कह सकते हैं एकमात्र परमार शासक कौन सा है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह। कुमाऊं पर इनका शासनकाल रहेगा सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी से लेकर सत्रह सौ छियासी ईस्वी तक। देखिए जब इन्होंने कुमाऊं पर शासन किया था तो इस दौरान इनके तीन ताम्रपत्र प्राप्त हुए थे, सत्रह सौ छियासी का, सत्रह सौ बयासी का और सत्रह सौ चौरासी का। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जिस समय प्रद्युम्न शाह ने कुमाऊं पर शासन किया था तब इनके कितने ताम्रपत्र प्राप्त हुए थे? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? तीन ताम्रपत्र इनके प्राप्त हुए थे। चलिए दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों मैं आपको पढ़ाता भी हूँ, साथ साथ में आपको नोट्स भी बनाता जाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है, सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में गढ़वाल शासक ललित शाह तथा कुमाऊं शासक मोहन सिंह रौतेला के मध्य में बगवाली पोखर का युद्ध हुआ, जिसमें ललित शाह ने कुमाऊं को विजित कर लिया और हर्षदेव जोशी की सहायता से प्रद्युम्न शाह को कुमाऊं का राजा बना दिया। देखिए क्वेश्चन ये भी बनता है कि प्रद्युम्न शाह जब कुमाऊं की गद्दी पर बैठा था तो वो किसकी सहायता से बैठा था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? हर्षदेव जोशी की सहायता से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा हुआ था। और ललित शाह भी बगवाली पोखर का जो युद्ध जीता था वो हर्षदेव जोशी की सहायता से ही युद्ध जीता हुआ था। और जिस समय प्रद्युम्न शाह कुमाऊं की गद्दी पर बैठता है तो यह प्रद्युम्न चंद के नाम से गद्दी पर बैठता है। तो क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, परमार वंश का ऐसा शासक कौन हुआ जिसने अपने नाम के अंत में चंद चंद लगाया था? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह, क्योंकि जब यह कुमाऊं की गद्दी पर बैठता है तो प्रद्युम्न चंद के नाम से गद्दी पर बैठता है। तो बाद में यह गढ़वाल आ जाता है तो बाद में यह प्रद्युम्न शाह के नाम से ही जाना गया। अगर हम लोग बात करें जब यह कुमाऊं का राजा बना तो इस समय प्रद्युम्न शाह का प्रधानमंत्री कौन था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? हर्षदेव जोशी। जिस समय प्रद्युम्न शाह कुमाऊं की गद्दी पर बैठा, इसका राजा, इसका जो प्रधानमंत्री बना था वो कौन बना था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? हर्षदेव जोशी इसका प्रधानमंत्री बना था। और देखिए जब प्रद्युम्न शाह के समय पर भी जो शासन हुआ था, जो शासन की सत्ता थी वो जोशियों के हाथ में ही रही थी। जोशी मतलब जो वहाँ के मंत्री लोग थे, जोशी हुआ करते थे, तो उन्हीं के हाथ में उनकी जो शासन की सत्ता इसमें भी रहेगी। चलिए ठीक हो गया।
अगर हम लोग बात करते हैं समकालीन शासकों की, प्रद्युम्न शाह के समकालीन शासक कौन कौन से हुए थे? मोहन चंद और महेंद्र चंद, इनके समकालीन चंद शासक रहेंगे। महेंद्र चंद जो कि महेंद्र चंद्र जो कि अंतिम चंद्र राजा हुए हैं, जिनके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो अपने भ्राता जयकरत शाह की मृत्यु के बाद प्रद्युम्न शाह कुमाऊं छोड़कर सत्रह सौ छियासी ईस्वी में श्रीनगर के राज सिंहासन पर बैठ गए हैं। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो देखिए बद्रीदत्त पांडे यहाँ पर क्या कहते हैं। बद्रीदत्त बद्रीदत्त पांडे के अनुसार प्रद्युम्न शाह को कुमाऊं व गढ़वाल दोनों जगह का राजा घोषित किया गया तथा गढ़वाल व कुमाऊं दोनों तरफ से प्रद्युम्न शाह का स्वागत किया गया। मतलब कि जो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों का उनको राजा घोषित कर दिया गया है और क्या हुआ कि दोनों जगह की प्रजा ने उनको स्वीकार भी कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन ऐसा ही बनता है, गढ़ कुमाऊं का शासक बनने वाला एकमात्र परमार शासक कौन है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह। मतलब गढ़वाल का और कुमाऊं का एक साथ राजा बन रहा है। देखिए एक साथ राजा बन रहा है, ऐसी जानकारी हमको बद्रीदत्त पांडे देते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन बनता है, अभी तक देखिए कोई भी राजा ऐसा नहीं हुआ है जो कि गढ़वाल और कुमाऊं का एक साथ राजा बना हो। तो प्रद्युम्न शाह गढ़वाल और कुमाऊं का एक साथ राजा बना हुआ था, लेकिन यह कुमाऊं का राजा ज़्यादा समय तक नहीं बन पाता है। मतलब कि यहाँ पर कह सकते हैं यह गढ़वाल की गद्दी पर तो बैठ गया था, लेकिन यह ज़्यादा समय तक कुमाऊं पर अपना शासन नहीं चला पाया था। तो क्योंकि क्यों नहीं चला पाया था, इसके कई सारे कारण थे जिनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। देखिए सबसे महत्वपूर्ण कारण तो यही था, प्रद्युम्न शाह का एक भाई था, उसका नाम था पराक्रम शाह। इस पराक्रम शाह के विद्रोह होने शुरू हो गए थे, षड्यंत्र शुरू होने शुरू हो गए थे। इसी कारण से क्या होता है, कुमाऊं का जो शासनकाल होता है वो प्रद्युम्न शाह के हाथ से निकल जाता है। प्रद्युम्न शाह बाद में क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ गढ़वाल पर ही अपना शासन संभालता है। देखिए प्रद्युम्न क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि प्रद्युम्न शाह के किस भाई ने उसके खिलाफ विद्रोह किया था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पराक्रम शाह ने। चलिए ठीक हो गया। देखिए इसने विद्रोह किया क्यों था, हम लोग ये बात जान लेते हैं, जाननी जरूरी है। देखिए पराक्रम शाह गढ़वाल के सिंहासन पर बैठना चाहता था। देखिए जिस समय जयकर शाह की मृत्यु होती है सत्रह सौ छियासी ईस्वी, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में, तो देखिए होता क्या है, जैसे ही उसकी मृत्यु होती है जयकर शाह की, तो ये जो प्रद्युम्न शाह होता है ये कुमाऊं से गढ़वाल आता है। और जब यह गढ़वाल आता है तो इसके भाई को ऐसा लगता है कि यह गढ़वाल की कुर्सी पर मुझे बिठाएगा, लेकिन प्रद्युम्न शाह ऐसा नहीं करते हैं, वो स्वयं बैठ जाते हैं। इस बात से पराक्रम शाह चिढ़ जाता है। उसे लगता था कि अभी तक तो कुमाऊं की गद्दी पर बैठे हुए हैं प्रद्युम्न शाह, तो गढ़वाल की गद्दी खाली हो चुकी है और गढ़वाल की गद्दी में मुझे बैठाया जाएगा। तो पराक्रम शाह को गढ़वाल की गद्दी पर नहीं बैठाया गया, जिस कारण से उसने विद्रोह कर दिया था। दूसरा कारण ये था कि प्रद्युम्न शाह ने पराक्रम शाह की बजाय हर्षदेव जोशी को अपना प्रतिनिधि बनाकर कुमाऊं की बागडोर सौंप दी थी। मतलब कि देखिए अगर प्रद्युम्न चाह प्रद्युम्न शाह अगर चाहते तो पराक्रम शाह को कुमाऊं की गद्दी पर बैठा सकते थे बैठा सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने क्या किया, हर्षदेव जोशी को अपना प्रतिनिधि बनाया और उनसे कहा कि जाओ तुम कुमाऊं की बागडोर को संभालो। इस बात से पराक्रम शाह बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाता है, जिस कारण से उसका विद्रोह हुआ था। तो क्वेश्चन बनता है दोस्तों, प्रद्युम्न शाह के किस भाई ने उसके खिलाफ विद्रोह किया था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पराक्रम शाह ने। चलिए बढ़ते हैं आगे।
तो देखिए जब हर्षदेव जोशी की जैसे कि प्रतिनिधि बनकर आ गया है गढ़वाल के शासक का कुमाऊं में शासन करने के लिए, तो देखिए उस समय क्या होता है, हर्षदेव जोशी ने जब कुमाऊं में प्रद्युम्न शाह के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करना आरंभ किया तब कुमाऊं के मोहन चंद ने इसका विरोध किया था। अब विरोध तो होना ही था क्योंकि अभी तक कुमाऊं में चंद शासक तो थे ही ना, जो उनकी जो पीढ़ियां चल रही थी, उनके जो उत्तराधिकारी थे वो तो थे ही। तो उन्हीं में से एक मोहन चंद था। इसी मोहन चंद ने हर्षदेव जोशी का विरोध कर दिया। किस चीज़ के लिए? कि कुमाऊं की गद्दी पर तो हम ही बैठेंगे, मतलब कि जो चंद शासक अभी तक कुमाऊं की गद्दी पर बैठते हुए आए हैं, हम ही कुमाऊं की गद्दी पर बैठेंगे। तो इस बात से जब मोहन चंद कहता है कि आप यहाँ से चले जाइए हर्षदेव जोशी से, तो यह नहीं जाता है। तत्पश्चात एक युद्ध होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध है आने वाले एग्जाम की दृष्टि से। चलिए युद्ध करवाते हैं अब। तो युद्ध होता है पालीगांव का युद्ध। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों पालीगांव का युद्ध। अगर हम लोग बात करें इसके डेट की तो सत्रह सौ छियासी ईस्वी में यह युद्ध हुआ था। क्वेश्चन बनता है दोस्तों पालीगांव का युद्ध कब हुआ था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? सत्रह सौ छियासी ईस्वी में यह युद्ध हुआ था। अगर हम लोग बात करते हैं ये युद्ध किनके मध्य हुआ था, देखिए मोहन चंद्र, मोहन चंद्र नहीं, मोहन चंद और लाल सिंह के बीच में। मोहन चंद और लाल सिंह भाई भाई थे, इन्हीं के मध्य में युद्ध हुआ था। और देखिए मोहन चंद और लाल सिंह को पराक्रम शाह का समर्थन प्राप्त था। देखिए पराक्रम शाह इतनी आसानी से पीछा नहीं छोड़ने वाला है, उसने तो विद्रोह किया हुआ है, तो हर जगह से यही कोशिश करेगा किस तरीके से प्रद्युम्न शाह को गद्दी से उतारा जाए। तो देखिए पालीगांव का जो युद्ध होता है तो इस युद्ध में मोहन चंद और लाल सिंह की लाल सिंह को समर्थन प्राप्त करता है पराक्रम शाह। तो क्वेश्चन बनता है दोस्तों पालीगांव के युद्ध में मोहन चंद और लाल सिंह को किसका समर्थन प्राप्त था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? या फिर ऐसा बनेगा मोहन चंद और लाल सिंह को पालीगांव के युद्ध में गढ़वाल से किसका समर्थन प्राप्त था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पराक्रम शाह का। क्योंकि जो मोहन चंद और लाल सिंह थे तो कुमाऊं के थे ना, और पराक्रम शाह गढ़वाल का था, और इसलिए क्वेश्चन बन सकता है। तो यह मोहन चंद और लाल सिंह एक तरफ थे और हर्षदेव जोशी इसमें एक तरफ थे। पालीगांव का युद्ध होता है सत्रह सौ छियासी में यह युद्ध होता है और इस युद्ध में मोहन चंद और लाल सिंह जीत जाते हैं और हर्षदेव जोशी की इसमें पराजय हो जाती है। अब हर्षदेव जोशी जैसे कि हार गए हैं, वो क्या करते हैं, भागकर श्रीनगर पहुंच जाते हैं, श्रीनगर के राजा के पास, और जाएंगे भी कहाँ, यही इनकी रक्षा करेंगे। तो ये भाग गए हैं श्रीनगर की ओर। फिर देखिए क्या होगा, हर्षदेव जोशी श्रीनगर भाग गए तथा कुमाऊं का राजा मोहन चंद बन गया। अब देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी ऐसे आ जाएगी। हर्षदेव जोशी जो कि प्रतिनिधि बनकर आया था उसको तो भगा दिया मोहन चंद ने और मोहन चंद बन गया है अब कुमाऊं का राजा। अब देखिए आगे क्या होगा, चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो देखिए फिर क्या होता है, दो साल बाद सत्रह सौ छियासी में हुआ था पालीगांव का युद्ध, उसमें हर्षदेव जोशी हार जाता है। उसके दो साल बाद सत्रह सौ अट्ठासी में हर्षदेव जोशी ने श्रीनगर में एक बड़ी सेना लेकर निकला और तथा कुमाऊं पर आक्रमण कर दिया। देखिए दोस्तों यहाँ आप देखेंगे पीछे अगर आप हम लोग देखें, यहाँ से क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन किस तरह से बन सकते हैं, पहले इसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। देखिए पालीगांव का युद्ध किनके मध्य हुआ था, मोहन चंद और लाल सिंह के बीच में। कौन विजयी हुआ था, मोहन चंद और लाल सिंह विजयी हुए थे। कौन हारा था, हर्षदेव जोशी हारा था। हारने वाले के बारे में पूछ सकता है दोस्तों, आपको याद रखना है पालीगांव के युद्ध में कौन हारा, हर्षदेव जोशी हारा था। और कौन जीता, और कौन जीता? मोहन चंद और लाल सिंह इसमें जीते थे। अगर क्वेश्चन ऐसा बनता है पालीगांव के युद्ध के बाद कुमाऊं का शासक कौन बना, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मोहन चंद यहाँ का शासक बना था। चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए दो साल बाद ही हर्षदेव जोशी ने क्या किया था, पुनः से एक बड़ी सी सेना लेकर आया और पुनः से निकलता है श्रीनगर से और एक बड़ी सेना लेकर निकला और कुमाऊं पर इसने फिर से आक्रमण कर दिया। देखिए चुप नहीं रहा हर्षदेव जोशी, क्योंकि हर्षदेव जोशी को तो प्रद्युम्न शाह का इस समय समर्थन प्राप्त था। तो इस समय क्या करता है, बड़ी सी सेना लेकर आया और आक्रमण कर दिया कुमाऊं पर। अब देखिए मोहन चंद और लाल सिंह को इसमें कैद कर लिया गया तथा कुछ समय पश्चात मोहन चंद की इसने हत्या भी करवा दी। तो देखिए मोहन चंद की हत्या किसने करवाई, पहला क्वेश्चन ये बन जाएगा। मोहन चंद की हत्या किसने करवाई थी? हर्षदेव जोशी ने। देखिए ये हर्षदेव जोशी कोई राजा नहीं रहा था, ये सिर्फ एक मंत्री हुआ करता था पहले कुमाऊं के दरबार में, लेकिन बाद बाद में यह इतना शक्तिशाली होता गया, ये हर जगह से अपना हस्तक्षेप करने लग गया था। तो क्वेश्चन बनता है दोस्तों, मोहन चंद की हत्या किसने करवाई थी? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? हर्षदेव जोशी ने इसकी मृत्यु करवाई थी। फिर देखिए संपूर्ण कुमाऊं पर हर्षदेव जोशी का अधिकार हो गया। संपूर्ण कुमाऊं पर पुनः से हर्षदेव जोशी का अधिकार हो गया। एक बार तो पहले प्रद्युम्न शाह का प्रतिनिधि बनकर आया था, अब देखिए इसने युद्ध किया सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में और यहाँ पर इसने मोहन चंद और लाल सिंह को हरा दिया है। देखिए लाल सिंह अभी भी जीवित है, अभी लाल सिंह की भी कहानी आएगी। मोहन चंद की यहाँ पर मृत्यु हो चुकी है। तो देखिए संपूर्ण कुमाऊं पर पुनः से क्या होता है, हर्षदेव जोशी का अधिकार हो गया। अब देखिए हर्षदेव जोशी ने क्या किया था कि स्वयं से यहाँ पर गद्दी पर नहीं बैठा था, उसे पता था क्योंकि हर्षदेव जोशी अगर कुमाऊं की गद्दी पर बैठेगा तो क्या होगा, यहाँ विद्रोह हो जाएगा, यहाँ की जो प्रजा है वो हर्षदेव जोशी के खिलाफ हो जाएगी, क्योंकि कोई भी ऐसी प्रजा राजा बनना स्वीकार नहीं करेगी ऐसे व्यक्ति को जो कि राजा से संबंधित कुछ रखता ही ना हो, क्योंकि हर्षदेव जोशी एक मंत्री हुआ करता था। तो यहाँ के लोग क्या थे, हर्षदेव जोशी को इतना पसंद नहीं करते थे, जिस कारण से इसने यहाँ पर शासन करना तो मतलब स्वीकार नहीं किया, केवल और केवल यहाँ पर मंत्री का जो कार्य था इसने यही करना यहाँ पर स्वीकार किया था। तो देखिए जो ये जोशी जो होता है क्या करता है, हर्षदेव जोशी का प्रद्युम्न शाह को कुमाऊं के राज सिंहासन पर बैठने का बुलावा आता है। मतलब हर्षदेव जोशी क्या कहता है, जैसे कि गढ़वाल पर शासन कौन कर रहा था, प्रद्युम्न शाह, तो प्रद्युम्न शाह से कहता है आप आइए, मतलब उन्होंने कोई आमंत्रण देता है आप आइए और कुमाऊं के राज सिंहासन पर बैठिए। लेकिन प्रद्युम्न शाह ने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। क्यों किया? क्योंकि इस समय कुमाऊं पर भी जो कुमाऊं का दरबार था यहाँ पर भी काफ़ी सारे षड्यंत्र हो रहे थे, जो कि प्रद्युम्न शाह जिनसे परेशान हो चुके थे और उनको गढ़वाल का शासन अच्छा लग रहा था। तो हर्षदेव जोशी का उन्होंने यह प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया। फिर देखिए हर्षदेव जोशी ने क्या किया, हर्षदेव जोशी ने शिव सिंह रौतेला नाम के एक व्यक्ति को शिवचंद के नाम से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया। अगर हम लोग बात करें शिवचंद की तो यह कठपुतली राजा हुआ करता था। किसके हाथों की? हर्षदेव जोशी के हाथों की। तो दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि चंदों का कौन सा राजा हर्षदेव जोशी के हाथों की कठपुतली हुआ करता था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? शिवचंद नाम का राजा हर्षदेव जोशी के हाथों की कठपुतली हुआ करता था। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बहुत बनते हैं एग्जाम में। चलिए ठीक है।
तो आप यहाँ से ये तो देख ही रहे होंगे जो हर्षदेव जोशी है, इसका कुमाऊं और गढ़वाल दोनों जगह के शासन में बिल्कुल बराबर से हस्तक्षेप चल रहा है। इधर भी इसका जो कुमाऊं जो का जो क्षेत्र है, देखिए जो कुमाऊं का क्षेत्र है यहाँ पर तो देखिए इसने अपना ही राजा बैठा दिया शिवचंद, जो कि कठपुतली राजा हो गया कि इसका हर्षदेव जोशी का। और गढ़वाल की जो यहाँ पर राजसी शासन चल रहा है, जो गढ़वाल का जो इसमें शासन है, इस पर भी, इसकी राजनीति पर भी इस समय हर्षदेव जोशी का हस्तक्षेप चल रहा है। तो देखिए इसका काफ़ी ज़्यादा हस्तक्षेप रहेगा कुमाऊं पर और गढ़वाल पर। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो देखिए मैंने अभी आपको बताया ना कि जो मोहन चंद है उसका भाई लाल सिंह अभी तक जीवित है। तो अब देखिए क्या होगा। अब जैसे कि देखिए लाल सिंह आपको क्या लगता है बिल्कुल चुप बैठ जाएगा, उसके भाई की हत्या करवा दिया हर्षदेव जोशी ने, बिल्कुल भी चुप नहीं बैठेगा। अब मोहन चंद के भ्राता लाल सिंह ने क्या किया, कुमाऊं पर आक्रमण फिर से कर दिया सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में। देखिए कुछ ही समय बाद पुनः से इसने आक्रमण किया था सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में, इसने क्या किया पुनः से वहाँ पर आक्रमण कर दिया। लेकिन यह आक्रमण ऐसे नहीं करेगा क्योंकि इतना शक्तिशाली नहीं था। इसने क्या किया था लाल सिंह ने, लाल सिंह ने नवाब फजुल्ला खां से, जो बरेली का नवाब था, नवाब फजुल्ला खां बरेली का नवाब था, इससे सहायता मांगी। क्यों मांगी? इसने सहायता मांगी थी हर्षदेव जोशी के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए बरेली के नवाब से। तो दोस्तों क्वेश्चन बनता है, जिस समय लाल सिंह ने सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में हर्षदेव जोशी के ऊपर आक्रमण किया था, उस समय इसने किस व्यक्ति से सहायता ली थी? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, बरेली के नवाब, नवाब फजुल्ला खां से इसने सहायता मांगी थी। तो सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में एक युद्ध होता है और इस युद्ध में ही देखिए पराक्रम शाह का समर्थन प्राप्त है किसको, लाल सिंह को। तो पराक्रम शाह मैंने कहा ना इतनी आसानी से पीछा नहीं छोड़ने वाला है प्रद्युम्न शाह का। तो जो है लाल सिंह और नवाब फजुल्ला खां की जो सेना है इसमें सम्मिलित है एक तरफ, और हर्षदेव जोशी की सेना एक तरफ सम्मिलित है। अब देखिए क्या होता है, मतलब जैसे युद्ध चल रहा होता है और युद्ध चलते चलते क्या होता है, लाल सिंह की सेना की कमान पराक्रम शाह ने संभाल ली। और पराक्रम शाह ने क्या किया, जो उसकी सेना थी उस सेना को लाल सिंह की सेना में मतलब उन दोनों सेनाओं को सम्मिलित कर लिया। और देखिए लाल सिंह की सेना की कमान भी पराक्रम शाह ने संभाल ली। अब भीषण युद्ध होता है, इस भीषण युद्ध में क्या होगा, हर्षदेव जोशी भाग यहाँ से देखिए फिर से भाग गया यहाँ से। एक बार पहले भागा था, अब देखिए जब पहली बार कब भागा था, जब युद्ध हुआ था सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। अब देखिए फिर से यह भाग गया सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में, फिर से भाग गया यहाँ पर गढ़वाल की ओर भाग जाता है। पराक्रम शाह से यह हार गया फिर से और भाग जाता है गढ़वाल की ओर। फिर देखिए पराक्रम शाह ने क्या किया, विजयी होने के बाद अल्मोड़ा पहुंचता है, मतलब अल्मोड़ा पहुंचा, अल्मोड़ा मतलब जो चंदों की राजधानी हुआ करती थी वहां पहुंचा और मोहन चंद के पुत्र महेंद्र चंद को कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया। देखिए ये हम लोग कह सकते हैं कि जो गढ़वाल के शासक हुए हैं उन्होंने जो कुमाऊं का जो शासन है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हस्तक्षेप किया हुआ है, मतलब हर जगह उनका यहाँ पर हस्तक्षेप चल रहा है। तो हर्षदेव जोशी भाग गया है गढ़वाल की ओर, कुमाऊं की गद्दी खाली है। अब गद्दी तो खाली नहीं रह सकती, वहाँ पर किसी ना किसी को तो राजा बनाना ही है। तो फिर क्या होता है, जैसे कि जैसे ही कुमाऊं की गद्दी पर खाली, वहाँ पर गद्दी खाली होती है तो पराक्रम शाह ने क्या किया, महेंद्र चंद को कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया, जो कि मोहन चंद का पुत्र था। और यही महेंद्र चंद अंतिम चंद राजा भी हुआ था, मतलब कि यहाँ से चंदों की कहानी खत्म हो जाती है। सत्रह सौ नब्बे ईस्वी तक महेंद्र चंद का शासनकाल रहेगा। तो चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए जैसे ही हर्षदेव जोशी क्या होता है, गढ़वाल की तरफ भाग जाता है, किसके पास, प्रद्युम्न शाह के पास, क्योंकि बार बार वहीं जाएगा प्रद्युम्न शाह के पास। तो हर्षदेव जोशी को क्या किया था प्रद्युम्न शाह ने, गढ़राज्य में पैडलस्यु की जागीर प्रदान की थी। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्रद्युम्न शाह ने हर्षदेव जोशी को गढ़राज्य में कहाँ की जागीर प्रदान की थी? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पैडलस्यु में। चलिए ठीक हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, महेंद्र चंद किसकी सहायता से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पराक्रम शाह की सहायता से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा हुआ था। तो देखिए ये सारी चीज़ें यहाँ पर रही, ये सारे घटनाक्रम यहाँ पर रहे हैं। एक एक क्वेश्चन मैं आपको लेकर चल रहा हूँ, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करवा रहा हूँ, तो थोड़ा दोस्तों थोड़ा टाइम तो लगता ही है। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो देखिए पराक्रम शाह के उत्पादन तथा षड्यंत्रों के कारण प्रद्युम्न शाह को बंदी की स्थिति में डाल दिया। मतलब कि इसकी स्थिति ऐसी हो गई थी प्रद्युम्न शाह की जैसे कि कोई बंदी रहता है। एक तरफ से उसके दरबारी उसको परेशान कर रहे थे, वहाँ गुटबंदी चल रही थी, एक तरफ से पराक्रम शाह उसको परेशान कर रहा था। जो मतलब बार बार से जो गणराज्य की सीमाएँ थी कुमाऊं से जो लगती थी, वहाँ से बार बार वहाँ से आक्रमण किए जा रहे थे। फिर देखिए क्या होता है, महेंद्र चंद का कुमाऊं की गद्दी पर बैठना हर्षदेव जोशी को रास नहीं आता है, क्योंकि हर्षदेव जोशी को दो बार कुमाऊं से निष्कासित कर दिया गया है। देखिए दो बार, एक बार सत्रह सौ छियासी ईस्वी में पालीगांव के युद्ध में, एक बार सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में, दो बार जो है हर्षदेव जोशी को यहाँ से भगा दिया है। लेकिन इस बात से हर्षदेव जोशी इस बार बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। अब वह क्या करता है, हर्षदेव जोशी ने गोरखों को कुमाऊं पर आक्रमण करने का आमंत्रण दे दिया। देखिए यहाँ से आ गई है संकट की घड़ी और बहुत बुरा दौर शुरू होने जा रहा है गढ़वाल और कुमाऊं में। देखिए क्वेश्चन पहले क्या बनेगा, गोरखों को कुमाऊं पर आक्रमण करने का आमंत्रण किसने दिया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो यह आमंत्रण दिया था हर्षदेव जोशी ने। और देखिए पराक्रम साहब भी आपको याद रखना है क्योंकि इससे प्रद्युम्न साहब बहुत ज़्यादा परेशान रहेगा। तो देखिए जैसे कि क्या होता है, जो हर्षदेव जोशी है इसने गोरखों को कुमाऊं पर आक्रमण करने का निमंत्रण दे दिया है। तो भाई जैसे ही गोरखों को ये आमंत्रण प्राप्त होता है, गोरखे तुरंत आते हैं आक्रमण करने के लिए। तो चलिए ठीक हो गया, अब हमारा शुरू हो जाएगा गोरखा आक्रमण। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक दोस्तों हमारा शुरू हो गया है। चलिए ठीक हो गया। वैसे हम लोग गोरखों का जो पूरा हम लोग एक सीरीज चलाएंगे, गोरखों की पूरी एक सीरीज चलेगी। यहाँ पर तो सिर्फ थोड़ी हम लोग चीज़ें जानेंगे, लेकिन गोरखों की एक पूरी हमारी सीरीज चलेगी, कम से कम उसमें बहुत सारे हमारे उसमें चैप्टर बनेंगे। तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं परमार शासक, जो परमार शासक में परमार वंश में जो जो घटनाएं हुई हैं उनके बारे में हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। तो गोरखा आक्रमण देखिए अब यहाँ से शुरू हो जाएंगे। तो गोरखाओं का उत्तराखंड में या कुमाऊं में प्रथम जो आक्रमण रहेगा वो रहेगा सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में।
देखिए अभी तक कोई भी आक्रमण नहीं हुआ है कुमाऊं या फिर गढ़वाल में गोरखों का। पहला आक्रमण रहेगा कुमाऊं का, पहला आक्रमण रहेगा या कुमाऊं में। सबसे पहले अगर क्वेश्चन बने गोरखों ने उत्तराखंड में सर्वप्रथम कहाँ पर आक्रमण किया था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? कुमाऊं में सर्वप्रथम इनका आक्रमण रहेगा। और यह आक्रमण कब रहेगा? 1790 ईस्वी में। और दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, जिस समय गोरखों ने कुमाऊं पर आक्रमण किया था उस समय कुमाऊं का शासक कौन था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? महेंद्र चंद्र। और गढ़वाल का तो इसमें प्रद्युम्न शाह शासक है ही। तो दोस्तों छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, यही क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आ जाते हैं, तो आपको याद रखने हैं। तो देखिए थोड़ा सा हम लोग मैप के माध्यम से अब इन चीज़ों को हम लोग समझ लेते हैं। देखिए ये है हमारा नेपाल। नेपाल के जो गोरखा थे उन्होंने क्या किया था, 1790 ईस्वी में हर्षदेव जोशी के आमंत्रण पर आते हैं कुमाऊं में, और कुमाऊं में जो महेंद्र चंद यहाँ पर शासन कर रहा था यहाँ पर आक्रमण कर देते हैं 1790 ईस्वी में। अब 1790 ईस्वी में जैसे ही गोरखाओं ने कुमाऊं पर आक्रमण किया, महेंद्र चंद्र को हराकर उन्होंने कुमाऊं का जो पूरा भाग था यहाँ पर गोरखों ने अपना अधिकार कर लिया था। पहले तो देखिए इनका मन यही था कि हम लोग कुमाऊं में जाएंगे, कुमाऊं तक ही अपना अधिकार रखेंगे। लेकिन देखिए दोस्तों होता क्या है, उसके बाद चंदों पर अधिकार, मतलब चंदों पर जैसे ही गोरखाओं का अधिकार हो गया तो इनकी इच्छाएं और बढ़ गई। इन्होंने सोचा वाह क्या मतलब यहाँ से इनको बहुत सारे धन की भी प्राप्ति होती है, बहुत सारी मूल्यवान चीज़ें प्राप्त होती है, इनका इनके अंदर आ, आ जाता है लालच। तो उन्होंने क्या किया, फिर इस ये एक योजना बनाई, क्यों ना हम गढ़वाल पर आक्रमण करते हैं, गढ़वाल पर आक्रमण करेंगे हमें और भी ज़्यादा वस्तुएँ प्राप्त होंगी, हमें और भी ज़्यादा धन प्राप्त होगा। इन्होंने क्या किया, 1791 ईस्वी में गढ़वाल पर भी आक्रमण कर दिया। देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है कि गोरखों ने कुमाऊं पर आक्रमण के, देखिए क्वेश्चन कैसे बनेंगे, पहले आप क्वेश्चन को समझिए। गोरखों ने सर्वप्रथम उत्तराखंड पर आक्रमण कब किया था? 1790 ईस्वी में। या फिर क्वेश्चन बने गोरखों ने सर्वप्रथम कुमाऊं पर आक्रमण कब किया था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? 1790 ईस्वी में। अगर आपसे सामने क्वेश्चन ऐसा बने, गोरखों ने कुमाऊं पर दूसरा आक्रमण कब किया था? देखिए कुमाऊं, देखिए गोरखों ने उत्तरा कुमाऊं पर नहीं, गोरखों ने उत्तराखंड पर दूसरा आक्रमण कब किया था? 1791 ईस्वी में। अगर क्वेश्चन ऐसा बनता है गोरखों ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण कब किया था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? 1791 ईस्वी में। तो इन चीज़ों को आप समझिए, ऐसे ही आपको फंसाया जाता है एग्जाम में। और देखिए गोरखों ने भी क्या किया, तो ये बड़े चालाक थे, इन्होंने भी डायरेक्ट यहाँ पर गढ़वाल पर आक्रमण नहीं किया था, इन्होंने भी पहले इस क्षेत्र को जीतते हुए चलते गए और इस क्षेत्र को और अपने पर अधिकार पर करने की कोशिश में लगे रहे। तो 1790 की हमने बात कर ली, 1791 ईस्वी की हमने बात कर ली। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाकी बात हम लोग करते हैं आगे। तो देखिए कुमाऊं पर अपना अधिकार कर लेने के बाद गोरखों ने 1791 में गढ़वाल पर भी अपना आक्रमण कर दिया। तो देखिए 1790 में महेंद्र चंद्र जो कि चंदों के अंतिम राजा होंगे, और गढ़वाल पर इसमें कौन राजा होंगे? प्रद्युम्न शाह। ये आपको याद रखना है, पूछ लेता है दोस्तों जिस समय गोरखों के आक्रमण हुए थे कि कुमाऊं पर शासक कौन था और गढ़वाल पर शासक कौन था। तो देखिए फिर उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही इनके मन में लालच आता है कुमाऊं पर ये लोग शासन कर लेते हैं, फिर ये लोग बढ़ते हैं गढ़वाल की ओर, गढ़वाल पर भी अपना विजयी अभियान चलाना शुरू कर देते हैं। तो 1791 ईस्वी में इन्होंने क्या किया था, गढ़वाल पर आक्रमण किया था। अगर हम लोग बात करें उसमें गढ़वाल का राजा कौन था, तो प्रद्युम्न शाह इस समय गढ़वाल का राजा था। चलिए ठीक हो गया, इस युद्ध के बारे में हम लोग अब थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। देखिए प्रद्युम्न शाह और गोरखों के मध्य में सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में यह युद्ध होता है। अब देखिए गोरखे जब गढ़वाल में आते हैं ना, इतनी आसानी से यहाँ पर अपना अधिकार नहीं कर पाते हैं। कई महीनों तक, कई महीनों तक गोरखों ने लंगूर पर, लंगूरगढ़ था वहाँ पर घेरा डाला। घेरा क्यों डाला? मतलब एक मौके की तलाश कर रहे थे किस तरीके से हम लोग गढ़वाल पे अपना जो अधिकार कर सकते हैं। तो लंगूरगढ़ कहाँ है, सबसे पहले आपको याद रखना है, लंगूरगढ़ जो है वो है गढ़वाल में। इस समय जो है कुमाऊँ, इस समय जो हस्ती, हस्तीदल चौतरिया और अमर सिंह थापा जो थे वह गोरखों का नेतृत्व कर रहे थे। फिर देखिए क्या होता है, कई महीनों का इन्होंने घेरा डाला। कहाँ पर? लंगूरगढ़ में, गढ़वाल को जीतने के लिए गोरखों ने लंगूरगढ़ में कई महीनों का घेरा डाला, लेकिन गढ़वाली सेना के प्रबल प्रतिरोध के कारण गोरखे गढ़वाल को अपने अधीन करने में असमर्थ रहे थे। मतलब कोशिश तो इन्होंने बहुत की थी हम लोग गढ़वाल पर भी अपना अधिकार कर लें, लेकिन इनका जो पहला प्रयास होता है यह प्रयास इनका असफल हो जाता है। लेकिन जब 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 इनका यह घेरा रहा, इस बात से प्रद्युम्न शाह भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया। मतलब कि जब घेरा किसी भी सेना का डलता है ना किसी के भी राज्य में, तो चिंताएं तो बढ़ ही जाती हैं। तत्पश्चात दोनों की तरफ से एक संधि होती है गोरखों और गढ़वाल की तरफ से। उस संधि को हम लोग जानते हैं लंगूरगढ़ की संधि के नाम से। अगर हम लोग बात करें लंगूरगढ़ की संधि कब हुई थी, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में यह संधि हुई थी। तो दोस्तों डेट इंपॉर्टेंट है, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में यह संधि हुई थी। अगर हम लोग बात करें किन किन के मध्य हुई थी, प्रद्युम्न शाह और गोरखों के मध्य में यह संधि हुई थी। कभी कभी दोस्तों पूछ लेता है लंगूरगढ़ की संधि किन किन के मध्य हुई थी, प्रद्युम्न शाह और गोरखों के मध्य हुई थी। और इस संधि में क्या तय किया गया, इस संधि में यह तय किया गया जो प्रद्युम्न शाह है वो पच्चीस हजार रुपये वार्षिक कर किनको देंगे, गोरखाओं को देंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है दोस्तों, ये क्वेश्चन बन सकता है कि जो जब लंगूरगढ़ की संधि हुई थी सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, तब प्रद्युम्न शाह ने कितना रुपया वार्षिक कर देना गोरखों को स्वीकार किया था। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पच्चीस हजार रुपये इन्होंने वार्षिक कर देना स्वीकार किया था। और साथ ही साथ में ये भी तय हुआ था कि गोरखे जो है गढ़वाल पर आक्रमण नहीं करेंगे। लेकिन गोरखे कहाँ मानने वाले थे, तो बार बार गढ़वाल पर समय समय पर आते समय आक्रमण करते जा रहे थे, आक्रमण करते जा रहे थे। एक ऐसा अवसर ढूंढ रहे थे जिससे इनको वहाँ पर अधिकार करने का अवसर प्राप्त हो जाए। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो देखिए फिर क्या होता है, सत्रह गढ़वाल पर भयंकर प्राकृतिक त्रासदियाँ। मतलब हम लोग कह सकते हैं प्रद्युम्न शाह के समय में ना उस-, उनके साथ कुछ भी अच्छा नहीं हुआ था, किस्मत ने उनका कहीं से लेकर कहीं तक साथ दिया ही नहीं। देखिए फिर क्या होता है, गढ़वाल पर भयंकर प्राकृतिक मतलब आपदाएं वहां पर आनी शुरू हो जाती हैं, उनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। सत्रह सौ पचानवे ईस्वी का भीषण अकाल पड़ा था, किसके समय पर? प्रद्युम्न शाह के समय में। प्रद्युम्न शाह के समय सत्रह सौ पचानवे में भीषण अकाल पड़ा, जिसे इक्यावनवीं बावनवीं के नाम से जाना जाता है। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इक्यावनवीं बावनवीं नामक अकाल किस परमार शासक के समय पड़ा था? आपका उत्तर क्या आ जाएगा, प्रद्युम्न शाह के समय में। या क्वेश्चन ऐसा बन सकता है, इक्यावनवीं बावनवीं नामक जो अकाल था वह कब पड़ा था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, आपको याद रखना है। तो इक्यावनवीं बावनी जो अकाल है वो कब पड़ेगा? सत्रह सौ पचानवे ईस्वी में। और इसमें गढ़वाल के राजा कौन है? प्रद्युम्न शाह इसमें गढ़वाल के राजा है। तो देखिए गढ़वाल में बावनी शब्द का प्रयोग दुर्भिक्ष यानी कि अकाल के लिए किया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन ऐसा बनता है गढ़वाल में बावनवीं शब्द, बावनी शब्द का प्रयोग किस रू-, किस रूप में किया जाता है, तो आपका उत्तर क्या आ जाएगा? दुर्भिक्ष यानी कि अकाल के लिए गढ़वाल में एक शब्द का प्रयोग आज भी किया जाता है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। चलिए ठीक हो गया। तो सत्रह सौ पचानवे में भीषण अकाल आता है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, उसके सात आठ साल बाद ही अठारह सौ तीन ईस्वी में विनाशकारी भूकंप गढ़वाल पर आता है। बहुत ही विनाशकारी भूकंप जिसको हम लोग कह सकते हैं, और उत्तराखंड के इतिहास का सर्वाधिक भयंकर भूकंप इसी समय आया था। तो अठारह सौ तीन ईस्वी आपको याद रखना है। अगर हम लोग बात करते हैं इसकी तीव्रता की, बद्रीनाथ में इसकी तीव्रता थी नाइन पॉइंट जीरो और उत्तरकाशी में सिक्स पॉइंट जीरो। तो नाइन पॉइंट जीरो रिक्टर स्केल, स्केल का यह आता है भूकंप। कहाँ पर? गढ़वाल में। नाइन पॉइंट जीरो रिक्टर स्केल समझ सकते हैं कितना होता है। तो अगर हम लोग बात करें उत्तराखंड के इतिहास का, यह गढ़वाल के साथ साथ उत्तराखंड का भी सर्वाधिक तीव्रता वाला भूकंप था। अगर क्वेश्चन बन जाए दोस्तों आपके एग्जाम में कि उत्तराखंड का सर्वाधिक तीव्रता वाला भूकंप किस सन में आया था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अठारह सौ तीन ईस्वी में। और देखिए यहाँ पर इतना अकाल आया है, यहाँ पर भूकंप आया है, इस दौरान क्या होगा, गढ़वाल का जो प्रद्युम्न शाह था उसका राजकोष इस समय रिक्त हो गया था, राजकोष रिक्त हो गया है। अब देखिए क्या होगा, बहुत सारी परेशानियां प्रद्युम्न शाह के साथ में आ जाएंगी। अब देखिए अगर आपसे क्वेश्चन दोस्तों ऐसा पूछा जाए जो इक्यावनवीं बावनी है इस शब्द का अर्थ क्या है, मतलब गढ़वाल में इस शब्द का अर्थ किस चीज़ के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अकाल के लिए इस शब्द का प्रयोग, प्रयोग किया जाता है। तो जो अठा अगर क्वेश्चन ऐसा बनता है अठारह सौ तीन ईस्वी में जो विनाशकारी भूकंप आया था इसका केंद्र बिंदु क्या था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? गढ़वाल ही इसका केंद्र बिंदु था। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो देखिए इस विनाशकारी भूकंप से राजा के समस्त घर राजा देखिए इस विनाशकारी भूकंप से गढ़वाल के समस्त घर धराशायी हो गए थे। मतलब इतना भयंकर भूकंप आया था जो गढ़वाल के जो घर थे वो सारे के सारे ध्वस्त हो गए और राजा का भवन भी निवास के योग्य नहीं रह गया। मतलब कि राजा का जो भवन था वह भी क्षतिग्रस्त हो गया था। और देखिए लोग घर विहीन हो गए, कपड़ों मतलब लोगों को पहनने के लिए कपड़े नहीं है, खाने के लिए खाना नहीं है, राज्य में एकदम कंगाली आ गई और राज्य की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गई है। ये तो और तो और ये सोचिए राजा के पास भी वस्त्र पहनने के लिए, उसको वस्त्र खरीदने के लिए तक पैसे नहीं बचे हैं। राजा भी इस समय सामान्य से कपड़े पहनने शुरू कर दिए हैं। तो देखिए भूकंप के पश्चात मनुष्य की जो संख्या थी वो प्रति सैकड़ा बीसवां से पच्चीसवां भाग ही मात्र शेष रह जाएगी। तो दोस्तों समझ सकते हैं कितना भयंकर भूकंप आया था। अगर किसी जगह पर सौ सौ लोग रह रहे थे तो उनमें से मात्र बीस या पच्चीस लोग ही वहाँ पर जीवित बचे थे। मतलब कि मात्र बीस मतलब मात्र बीसवां भाग या पच्चीसवां भाग ही वहाँ पर मात्र शेष रह गए। तो इतना भयंकर भूकंप 1803 ईस्वी में गढ़वाल पर आया था। चलिए ठीक हो गया। अब देखिए जैसे कि ये भूकंप आया रहता है, इतनी भयंकर जो स्थिति, आर्थिक स्थिति इतनी ख़राब हो जाती है प्रद्युम्न शाह की गढ़वाल की, लोगों के पास खाना नहीं है, कुछ भी मतलब इस समय लोगों के पास नहीं है। इसी समय क्या किया, गोरखाओं ने इस स्थिति का लाभ उठाया और गढ़वाल पर आक्रमण कर दिया। इस इतनी यह आक्रमण इतनी जल्दी हुआ कि वहाँ के शासक को तक समझ में नहीं आया करें क्या। तो देखिए इस अकस्मात आक्रमण के लिए प्रद्युम्न शाह तैयार नहीं थे, परंतु फिर भी वे लड़े। उन्होंने अपने गहने तक बेच दिए, अपने मतलब जो गढ़वाल जो उन्होंने राज सिंहासन तक बेच दिया, अपने गहने भेज दिए, मतलब उन्होंने अपने राज सिंहासन और गहने जो सहारनपुर में उन्होंने सारे के सारे ये सब बेच दिए। तो क्वेश्चन दोस्तों ऐसा बन सकता है कि जिस समय गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था, द्वितीय आक्रमण हम लोग इसको बोलेंगे, जिस समय गोरखाओं ने गढ़वाल पर द्वितीय आक्रमण किया था उस समय प्रद्युम्न शाह ने अपने गहने तथा अपना राज सिंहासन कहाँ बेचा था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सहारनपुर में इन्होंने अपना सब कुछ ये सब बेच दिया था। क्यों बेचा था? सेना को पुनः संगठित कर सकें, गोरखाओं से युद्ध लड़ सकें, जब पैसे होंगे तभी तो ये सब कुछ होगा ना, तो पैसों को एकत्रित करने के लिए ही इन्होंने ये सब कुछ बेच दिया था। तो अब हम लोग पढ़ेंगे गढ़वाल पर द्वितीय गोरखा आक्रमण। चलिए ठीक हो गया। फरवरी 1803 ईस्वी में यह आक्रमण हुआ था। इसमें अगर हम लोग बात करें गढ़वाल का राजा कौन हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह। तो दोस्तों क्वेश्चन बने गढ़वाल का, गढ़वाल पर द्वितीय गोरखा आक्रमण कब हुआ था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, फरवरी 1803 में। गढ़वाल पर द्वितीय आक्रमण के समय गढ़वाल का राजा कौन था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, प्रद्युम्न शाह ही इसमें गढ़वाल का राजा रहेगा। जिस समय गढ़वाल पर द्वितीय गोरखा आक्रमण हुआ था 1803 ईस्वी में, इस समय गोरखा सेनापति कौन थे? अमर सिंह थापा और हस्तीदल चौतरिया इस समय गोरखों के सेनापति रहेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण दो सेनापतियों के नाम आ गए हैं दोस्तों, आने वाले एग्जाम के लिए पूछता रहता है और पूछे भी गए हैं और आगे भी ये सब कुछ पूछा जाएगा। तो जिस समय 1803 ईस्वी में गोरखों ने द्वितीय आक्रमण किया था गढ़वाल क्षेत्र पर, उस समय अगर हम लोग बात करें नेपाल नरेश कौन था, या फिर कह सकते हैं कि नेपाल का राजा कौन था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, रण बहादुर इस समय नेपाल का राजा था। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है ये भी। जिस समय गोरखों ने गढ़वाल पर द्वितीय गोरखा आक्रमण किया था उस समय नेपाल का राजा कौन था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, रण बहादुर। चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए हस्तीदल चौतरिया अमर सिंह थापा तो आए थे सेनापति के रूप में, इन्हीं के साथ भक्ति थापा, भक्ति थापा और रघु रणधीर सिंह बसन्यात भी इनके साथ आए थे सेनापति के ही रूप में। तो दोस्तों हो सकता है इनके नाम भी एग्जाम में पूछ ले, मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं भक्ति थापा और रणधीर सिंह बसन्यात। चलिए ठीक हो गया, बढ़ते हैं हम आगे। तो देखिए प्रद्युम्न शाह के पास तो जो है सेना की कमी थी, सेना में बिल्कुल भी उनके पास सेना नहीं थी, सेना और अकाल वैसे ही हो गया था, लूटपाट मची हुई थी, मतलब कुछ भी इसमें अच्छा नहीं हो रहा था। तो देखिए बाड़ाहाट में एक युद्ध होता है जिसको बाड़ाहाट के युद्ध के नाम से जाना जाता है। फिर भी देखिए प्रद्युम्न शाह फिर भी लड़े। पहले जो युद्ध होता है बाड़ाहाट का युद्ध, उसको हम लोग बोलते हैं उत्तरकाशी में युद्ध हुआ था बाड़ाहाट में, तो इसको बाड़ाहाट के युद्ध के नाम से जाना जाता है। प्रद्युम्न शाह और गोरखों के मध्य में युद्ध होता है जिसमें गोरखे विजयी रहे थे।
इसके बाद फिर से एक युद्ध होता है चमुआ या फिर चंबा। ये स्थल कहाँ है? चंबा टिहरी में। चमुआ या चमुआ का युद्ध कब होता है? गढ़ मतलब गोरखाओं 1803 ईस्वी में यह युद्ध होंगे दोनों के दोनों। बाड़ाहाट के युद्ध कहें चमुआ का युद्ध, तो गोरखों और प्रद्युम्न शाह के मध्य में ही होंगे। तो इस युद्ध में भी गोरखे विजयी रहेंगे। उसके बाद देखिए दो युद्ध हो जाने के बाद फिर से एक युद्ध होता है। इन युद्ध में कोई निर्णय नहीं निकला। देखिए इतना सारा अकाल पड़ गया, उसके बाद भी प्रद्युम्न शाह ने हार नहीं मानी है। फिर देखिए अंतिम हुआ निर्णायक युद्ध, जिसको हम बोलते हैं ख़ुडबुडा का युद्ध। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध यहाँ पर आ गया है। तो यही युद्ध जो रहेगा वो निर्णायक युद्ध रहेगा। इसी युद्ध से यह हमको पता लग जाएगा कि गढ़वाल पर अब शासन कौन करेगा। तो ख़ुडबुडा का युद्ध जो कि देहरादून में हुआ था, अगर आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए ख़ुडबुडा नामक स्थल कहाँ है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? देहरादून में। या क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि ख़ुडबुडा का युद्ध कब हुआ था, जो कि देहरादून में हुआ था, चौदह मई अठारह सौ चार ईस्वी को यह युद्ध हुआ था। अगर आपसे पूछे यह युद्ध किनके मध्य में हुआ था, तो प्रद्युम्न शाह और गढ़वाली सेना के मध्य में हुआ था। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए तो ख़ुडबुडा का युद्ध होता है चौदह मई और अठारह सौ चार ईस्वी में। प्रद्युम्न शाह और गढ़वाली सेना आमने सामने आ जाती हैं बिल्कुल। और देखिए इसमें प्रद्युम्न शाह सहायता मांगते हैं लंढौरा के गुर्जर राजा रामदयाल सिंह से। तो रामदयाल सिंह ने इनकी सहायता की थी और बारह हजार की सेना जो है बारह हजार की सेना प्रद्युम्न शाह को दी थी। तो दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि ख़ुडबुडा के युद्ध में प्रद्युम्न शाह की सहायता किसने की थी, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? लंढौरा के गुज्जर राजा रामदयाल सिंह ने इनकी सहायता की थी। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दोस्तों रामदयाल सिंह। ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में बनते हैं जो आप बिल्कुल भी पढ़ते नहीं हैं। तो ख़ुडबुडा के युद्ध में कौन सहायता करेगा प्रद्युम्न शाह की? लंढौरा के गुर्जर राजा रामदयाल सिंह, जिन्होंने कि बारह हजार की सेना लेकर प्रद्युम्न शाह को भेजी थी। एक तरफ थी गढ़वाली सेना जिसका नेतृत्व कर रहा था अमर सिंह थापा और हस्तीदल चौतरिया। देखिए दोस्तों जो हम लोग पढ़ रहे हैं ख़ुडबुडा का युद्ध हो या फिर हमसे कह सकते हैं गढ़वाली हो, ये जो जो गढ़वाल और गोरखों के मध्य जो भी युद्ध हो रहे हैं, जब हम लोग पढ़ेंगे गोरखा शासन तब हम इनको और भी डिटेल से हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ तो हम लोग डिटेल से पढ़े रहे हैं और भी हम लोग इन चीज़ों के बारे में तब डिस्कस करेंगे। तो यहाँ का जो गढ़वाली सेना का जो नेतृत्व करेगा अमर सिंह थापा और हस्तीदल चौतरिया यहाँ पर नेतृत्व करेंगे। तो दोस्तों क्वेश्चन बनता है ख़ुडबुडा के युद्ध में गढ़वाली सेना का नेतृत्व किसने किया था? अमर सिंह थापा और हस्तीदल चौतरिया ने किया था। चलिए ठीक हो गया। इस युद्ध में प्रद्युम्न शाह की हार हो गई और प्रद्युम्न शाह वीर गति को प्राप्त हो गए हैं, मतलब मतलब उनकी मृत्यु हो गई है और वीर गति को प्राप्त हो गए हैं। और यहीं पर भी इनका समाधि स्थल भी ख़ुडबुडा ही माना जाता है। तो क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, प्रद्युम्न शाह का समाधि स्थल कहाँ है? आपका उत्तर क्या जाएगा? ख़ुडबुडा में ही है, क्योंकि यहीं पर इनकी मृत्यु हुई थी और यहीं पर क्या हुआ था, इनका समाधि स्थल बना दिया गया था। फिर देखिए गढ़वाल गोरखाओं के हाथ में आ गया, क्योंकि जैसे कि राजा की मृत्यु हो गई है, राजा की मृत्यु होने के बाद क्या होगा? राजा की मृत्यु होने के बाद जो शत्रु दल होगा वह उसके राज्य पर क्या करेगा, अधिकार कर लेगा। तो इस प्रकार से 1804 ईस्वी में क्या होता है, 14 मई 1804 ईस्वी ख़ुडबुडा का युद्ध होता है। डेट आपको याद रखनी दोस्तों, ये डेट आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो युद्ध होता है 1804 ईस्वी में।
गोरखों और प्रद्युम्न शाह के मध्य में। प्रद्युम्न शाह की हो गई मृत्यु और मृत्यु के साथ ही गोरखों का कुमाऊं पर अधिकार हो गया है, गोरखों का गढ़वाल पर अधिकार हो गया है। कुमाऊं पर तो अधिकार चल ही रहा है 1790 ईस्वी से। और अगर हम लोग बात करें कि गोरखों ने कुमाऊं पर अधिकार कब किया था, 1790 ईस्वी में, और गोरखों ने गढ़वाल पर आक्रमण कब किया, देखिए 1804 ईस्वी में गोरखों का गढ़वाल पर भी अधिकार हो गया है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो देखिए इस युद्ध में पराक्रम शाह, प्रीतम शाह और प्रद्युम्न शाह के पुत्र सुदर्शन शाह भी प्रद्युम्न के साथ थे। तो देखिए इस युद्ध में अगर हम लोग बात करते हैं प्रद्युम्न शाह के साथ और भी लोग साथ में होंगे। पराक्रम शाह जो कि इनका विद्रोह कर रहा था ये भी इनके साथ हो लिया, प्रीतम शाह भी प्रद्युम्न शाह के साथ हो लिया और साथ ही साथ में सुदर्शन शाह भी प्रद्युम्न शाह के साथ हो लिया। तो इतने सारे लोग प्रद्युम्न शाह के साथ थे, लेकिन बात वही थी ना, इनकी सेना का अभाव था, अकाल पड़ा हुआ था, भूकंप की स्थिति थी, जिस कारण से इनकी सेना हार जाती है। और प्रद्युम्न शाह की मृत्यु के उपरांत गोरखों ने उनकी मृतात्मा का हरिद्वार में राजकीय सम्मान के साथ अंत्येष्टि की थी। ये नहीं कि उन्होंने उनका अपमान किया था, उनकी मृत्यु के बाद भी गोरखों ने क्या किया था, उनके राजकीय सम्मान के साथ उनकी अंत्येष्टि की थी। तो क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, प्रद्युम्न शाह की मृत्यु के बाद गोरखों ने प्रद्युम्न शाह की मृतात्मा का राजकीय सम्मान के साथ अंत्येष्टि कहाँ की थी? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, हरिद्वार में। चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए प्रद्युम्न शाह अखंड गढ़ राज्य का अंतिम स्वतंत्र राजा रहेगा। मतलब कि अखंड गढ़ राज्य का मतलब समझते हैं आप, अभी तक गढ़वाल किसी भी पार्ट में बटा नहीं है, लेकिन क्या होगा जैसे ही 1815 का काल आएगा, जब सुदर्शन सुदर्शन शाह राजा बनेंगे, उस समय क्या होगा, गढ़वाल दो भागों में बढ़ जाएगा। अभी तक देखिए गढ़वाल सिर्फ और सिर्फ एक ही है, लेकिन अभी आगे जब हम लोग पढ़ेंगे अगली वीडियो में तब हम देखेंगे गढ़वाल दो भागों में बढ़ जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि अखंड गढ़ राज्य का अंतिम स्वतंत्र परमार राजा कौन रहा था? आपका उत्तर क्या आ जाएगा, प्रद्युम्न शाह। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों आने वाले एग्जाम की दृष्टि से। चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए प्रद्युम्न शाह की पराजय के हम लोग कारण ढूंढ लेते हैं कि कारण क्या रहे थे जिनके कारण ये हार गए थे। देखिए राजनीतिक सूझबूझ का इनको अभाव था, गढ़ मंत्रियों में जो फूट चल रही थी वहाँ पर, वो तो मैं आपको शुरू से पढ़ाता हुआ आ रहा हूँ। राजकोष रिक्त हो गया था क्योंकि अकाल पड़ा था, भूकंप भूकंप भी वहाँ पर आए थे, जिस कारण से राजकोष रिक्त हो गया था। और सैन्य बल की निर्बलता, सैन्य बल तो वैसे ही निर्बल हो जाएगा जब जिस राज्य में जब राजकोष में पैसा ही नहीं रहेगा, सैनिकों को वेतन नहीं मिलेगा, तो निर्बलता आना ही तो स्वाभाविक सी बात है। तो चलिए ठीक है, ये सब चीज़ें आपने जान ली हैं। यहाँ पर ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, अखंड गढ़ राज्य का अंतिम स्वतंत्र राजा कौन रहेगा? प्रद्युम्न शाह। आगे जो है अभी तक गढ़वाल जो है पूरा गढ़वाल एक ही राज्य है, लेकिन आगे गढ़ गढ़वाल जो है दो भागों में बंटने वाला है, टिहरी रियासत और ब्रिटिश गढ़वाल में, जिसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो अखंड गढ़ राज्य का अंतिम स्वतंत्र राजा कौन रहेगा? प्रद्युम्न शाह। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो जैसे कि गोरखे राज कर रहे थे इस समय गढ़वाल पर, और लेकिन फिर होता क्या है, गोरखे भी अधिक समय तक गढ़वाल पर शासन करने में असमर्थ रहे थे। 1815 में क्या होता है, गोरखों को अंग्रेज से पराजित होना पड़ा था। अब गढ़वाल दो भागों में विभाजित हो गया, एक है ब्रिटिश गढ़वाल, एक है टिहरी रियासत। देखिए यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों कि गोरखों का शासनकाल गढ़वाल पर कब तक रहा था, ये रहेगा 1815 ईस्वी तक।
देखिए 1815 ईस्वी तक गढ़वाल पर शासनकाल रहेगा किनका? गोरखों का। बहुत ही महत्वपूर्ण डेट है दोस्तों, पूछ सकता है गोरखों का कुमाऊं पर गढ़ कुमाऊं गोरखों का गढ़वाल पर शासनकाल कब तक रहेगा? 1815 ईस्वी तक। क्योंकि दोस्तों ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, इसलिए आपको याद रखना है। जैसे ही गोरखों को गोरखों को अंग्रेजों ने पराजित किया, उसके बाद गढ़वाल दो भागों में विभाजित हो गया। एक कौन सा? ब्रिटिश गढ़वाल, एक हो गया टिहरी रियासत। यहाँ की सत्ता की शुरुआत की थी प्रद्युम्न शाह के पुत्र सुदर्शन शाह ने। अगली वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे इन चीज़ों को, थोड़ा सा हम लोग भूमिका बना के चल रहे हैं अगली वीडियो की, क्योंकि अगली वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे इसके बारे में अभी इसे आपको जान लेना है, और क्योंकि ये चीज़ें दूसरी वीडियो के साथ लिंक हैं इसलिए आपको जाननी जरूरी है। तो गोरखों को अंग्रेजों ने हरा दिया 1815 ईस्वी में, और यहाँ पर अंग्रेजों ने अपना अधिकार कर लिया है। चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए गोरखों का अंत हो गया है, चलिए ठीक हो गया। अब हम लोग देखिए प्रद्युम्न शाह के बारे में कुछ चीज़ें और जान लेते हैं। देखिए प्रद्युम्न शाह के समय में दून घाटी पर भी छापे हुए थे। दून घाटी पर तो छापे हर परमार, देखिए बात बात के जो परमार शासक आए थे उनके शासनकाल में दून घाटी पर आक्रमण होना बहुत ही मतलब बहुत ही नॉर्मल सी बात हो गई थी। तो प्रद्युम्न शाह के समय पर भी दून घाटी पर आक्रमण हुए थे। पश्चिम से सिखों के तथा सहारनपुर के राजपूतों तथा गुजरों के छापे से दून में भयंकर तबाही मच गई। मतलब कि देखिए सिखों का भी आक्रमण हो रहा है, राजपूतों का भी, गुजरों का भी यहाँ पर आक्रमण होना शुरू हो गया है। तो दून का जो क्षेत्र था वो बिल्कुल अस्त व्यस्त हो गया था, मतलब लूट मार मची हुई थी बिल्कुल यहाँ पर भी। राज्य में चल रहे राजनीतिक कुचक्रों में फंसे होने के कारण प्रद्युम्न शाह दून की रक्षा नहीं कर सके। देखिए हम लोग बात कर रहे हैं जब गोरखों का गढ़वाल पर शासन मतलब जो उनका अधिकार नहीं हुआ था उससे पहले की हम लोग बात कर रहे हैं। कुछ फैक्ट हम लोग बाद में ही पढ़ते हैं जिनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। राजनीतिक कुचक्र मतलब कि जैसे कि मैंने आपको बताया दरबार में जो है इनके कुछ अच्छा चल नहीं रहा था, जिस कारण से दरबार की बातें ही सुलझाने में लगे हुए थे और जो ये आक्रमण हो रहे थे दून घाटी में, तो इन पर इनका यहाँ कोई ध्यान जाता नहीं है, जिस कारण से लूट मार यहाँ पर मची हुई थी। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। तो देखिए इसी इसी जो परिस्थिति जैसी यहाँ पर बनी हुई होती है, लूटमार चल रही होती है, इसी परिस्थिति का लाभ उठाकर सिरमौर राजा ने दून पर अपना अधिकार कर लिया था। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आ गया है। देखिए सिरमौर राजा ने दून पर यहाँ पर अधिकार कर लिया है। बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि ऐसा क्वेश्चन का क्वेश्चन देखिए कैसे बनेगा। किस परमार शासक के समय में सिरमौर राजा ने दून पर अधिकार कर लिया था? आपका उत्तर क्या आ जाएगा? प्रद्युम्न शाह के समय में सिरमौर पर, प्रद्युम्न शाह के समय में दून पर सिरमौर राजा ने अपना अधिकार कर लिया था। और 1800 ईस्वी से लेकर 1800 ईस्वी से लेकर 1801 ईस्वी तक सहारनपुर पर मराठों ने भी दून घाटी को खूब लूटा था। मतलब कि सहारनपुर से आए थे कौन? मराठे। उन्होंने दून घाटी को खूब, उन्होंने भी खूब लूटा था। मतलब कि लूट मार यहाँ पर खूब सारी मची हुई थी। इस काल में जो जितने भी ये घटनाएं हो रही हैं अभी दून में, इस काल में दून की राजधानी कहाँ रहेगी? पृथ्वीपुर। तो दोस्तों क्वेश्चन ये बन सकता है, जिस समय प्रद्युम्न शाह गढ़वाल पर शासन कर रहे थे उस समय दून की राजधानी कहाँ थी? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पृथ्वीपुर। तो देहरादून में उमेद सिंह गोरखा विजय तक श्रीनगर का मान्यता प्राप्त फौजदार रहा था। तो देखिए ऐसा भी क्वेश्चन बनता है, गोरखा विजय तक श्रीनगर का मान्यता मतलब प्रद्युम्न शाह का श्रीनगर पर मान्यता प्राप्त फौजदार गोरखा विजय तक कौन रहा था? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? उमेद सिंह, या फिर कह सकते हैं उम्मेद सिंह। चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए हम लोग कुछ वन लाइनर क्वेश्चन भी हम लोग हमको पढ़ने पड़ते हैं, उन्हीं की हम लोग चर्चा कर रहे हैं। फिर देखिए मोलाराम ने अपनी रचनाओं में पराक्रम शाह को विलासी, दुराचारी तथा चरित्रहीन राजकुमार कहा है। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। आपका क्वेश्चन कैसे बनेगा एग्जाम में कि पराक्रम शाह को विलासी, दुराचारी व चरित्रहीन राजकुमार किसने कहा है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मोलाराम ने कहा है। क्यों कहा है? देखिए पराक्रम शाह ने मोलाराम की गणिका और जागीर दोनों छीन ली थी, जिस कारण से मोलाराम ने इनको पराक्रम शाह को विलासी, दुराचारी व चरित्रहीन राजकुमार कहा है। फिर देखिए पराक्रम शाह ने ही प्रद्युम्न शाह के वफादार अधीनस्थों खंडूडी भाई राम, खंडूडी दो भाई थे, रामा व धारणा की हत्या करवाई थी। तो दोस्तों ये जो हमारा आ जाएगा ना पराक्रम शाह, इसने बहुत ही ज़्यादा परेशान किया हुआ है यहाँ पर प्रद्युम्न शाह को। तो क्वेश्चन बन सकता है प्रद्युम्न शाह के वफादार अधीनस्थ खंडूडी भाई रामा व धारणा की हत्या किसने करवाई थी? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पराक्रम शाह ने कराई थी, जो कि इसका भाई था। चलिए ठीक हो गया। फिर देखिए श्री डबराल जी ने एक बात कही है, जो हमारे शिव प्रसाद डबराल है उन्होंने क्या किया है, श्री डबराल ने प्रद्युम्न शाह के शासनकाल को कुशासन व निर्धनता में डूबा हुआ बताया हुआ है। भाई देखिए निर्धनता में तो डूबा ही हुआ है, क्योंकि इनका राजकोष हमेशा ही से रिक्त ही रहेगा। तो दोस्तों क्वेश्चन कैसे बनता है, श्री शिव प्रसाद डबराल ने किस परमार शासक के शासनकाल को कुशासन व निर्धनता में डूबा हुआ बताया हुआ है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह। ऐसा बन जाएगा, किस परमार शासक के शासनकाल को कुशासन व निर्धनता में डूबा हुआ बताया गया है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह। और देखिए डबराल साहब ने एक बात और कही है, डबराल ने यह भी कहा है कि प्रद्युम्न शाह में स्त्रीयोचित गुण भी थे। स्त्रीयोचित गुण मतलब जो कि थोड़ी थोड़ी स्त्रियों की जैसी मतलब हरकतें करता हो, बाकी आप समझ ही गए होंगे। तो डबराल ने कहा है कि प्रद्युम्न शाह में स्त्रीयोचित गुणों से भी यह मतलब पूर्ण थे। दोस्तों देखिए यहाँ पर भी ये क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि उत्तराखंड है, यहाँ भी आपको कुछ भी उत्तराखंड के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि परमार वंश का ऐसा शासक कौन हुआ जिसमें स्त्रीयोचित गुण थे। आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्रद्युम्न शाह। लेकिन कुछ इतिहासकार इस बात का खंडन भी करते हैं, कुछ इतिहासकार ये कहते हैं कि ये एकदम अनुचित बात है, ऐसा कुछ भी नहीं था, प्रद्युम्न शाह में ऐसे कोई से भी गुण नहीं थे। तो ये रही थी हमारी प्रद्युम्न शाह की बात। और प्रद्युम्न शाह परमार वंश के श्रीनगर में अंतिम परमार शासक रहेंगे। इसके बाद राजधानी कहाँ चली जाएगी? राजधानी चली जाएगी टिहरी। तो यहाँ से हमने प्रद्युम्न शाह कंप्लीट कर लिया है। अगली वीडियो में जो हम लोग पढ़ेंगे सुदर्शन शाह के बारे में हम लोग अगली वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। अगर आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट कर लिया कीजिए, मैं हर कमेंट का रिप्लाई जरूर करता हूँ। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।